Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम बात करेंगे Allahabad University non teaching post 2024। MTS candidate के लिए इंपॉर्टेंट होती है ये क्लास। आपको जीके के लगभग हर एक सेक्शन से क्लास मिलते रहते हैं। आज जो क्लास है वो है आपके पॉलिटी के पार्ट फाइव की। पार्ट फोर तक की आपको पीडीएफ भी मिल चुकी है और क्लासेस भी मिल चुके हैं। अगर आप अभी तक, मतलब जो आज की वीडियो आपको मिल रही है फिफ्थ पार्ट कम्प्लीटली पढ़ लेते हैं तो शुरू से लेकर आखिरी तक में एमटीएस एग्ज़ाम के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए सफिशियंट हो जाएगा आपका पॉलिटी सेक्शन। इतना अगर आप कवर कर सकते हैं तो बहुत ही खास और इम्पॉर्टेंट सीरीज़ ही आपको सिर्फ दी गई है। इतना आप पढ़ लेंगे तो पॉलिटी सेक्शन से अगर क्वेश्चन आएंगे तो आप कर ले जाएंगे। ठीक है, पांच पार्ट इसके पॉलिटी के और अलग से जो मैंने आपको कुछ अनुसूची और अनुच्छेद के लिए और भाग के विषय में जो चीज़ें दी थी अलग लिस्ट, उसको पढ़ लेंगे तो काफ़ी होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की क्लास में क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है जो आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, सूचना के अधिकार का विधेयक पारित किया गया था। तो सूचना का जो अधिकार है, जब वो विधेयक पास हुआ था तो उस विधेयक कब पारित किया गया था? तो 2005 में, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे, सूचना के अधिकार की जो है परिपाटी में अग्रणी व्यक्ति कौन है? मतलब जब भी कोई सी चीज़ का विधेयक बनता है तो उसमें एक ख़ास मेंबर होते हैं जिसका कार्य उसमें अग्रणी होता है, मतलब वो आगे होते हैं और वही उन्हीं की देखरेख में रूपरेखा बनाई जाती है। तो वही पूछ रहा है, जब सूचना का अधिकार हुआ तो उसकी जो परिपाटी थी उसको किसने तैयार किया था? तो जो है अरुण राय, ये नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे, ऑल इंडिया सर्विसेज के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के अन्य न्यायाधीशों, मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर को शपथ दिलाता है। कौन शपथ दिलाता है? तो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश जो है शपथ दिलाएगा। ठीक है, मतलब आपको मैंने बताया था जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में टोटल अगर न्यायाधीशों की संख्या पूछी जाए तो कितनी होती है? थर्टी थ्री है वर्तमान समय में। थर्टी टू आपके जो है अन्य न्यायाधीश हैं और एक आपके मुख्य न्यायाधीश हैं। ठीक, तो जो अन्य न्यायाधीश बत्तीस लोग बचते हैं उनको शपथ कौन दिलाएगा? तो सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे एक, वही जो है शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, राज्यपाल जिसको गवर्नर कहते हैं, राज्यपाल का शपथ ग्रहण करवाता है कौन? राज्यपाल को शपथ ग्रहण कराते हैं तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। ठीक है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा जो है राज्यपाल को शपथ ग्रहण कराया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे अगला, अब आप पूछेंगे कि राज्यपाल को जो शपथ ग्रहण उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय टोटल कितने हैं? मैंने बताया था पिछले वीडियो में पच्चीस टोटल उच्च न्यायालय हैं, और लेकिन आपके राज्यपाल तो आपको हर स्टेट के होते हैं। ठीक है, कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि राज्यपाल नहीं है तो दो राज्यों के कार्यभार को एक राज्यपाल को दिया जा सकता है। ठीक है, पर ऐसा मैक्सिमम टाइम देखने को मिलेगा कि जितने भी स्टेट है सभी के अपने राज्यपाल होते हैं। तो जितने अगर हम अभी वर्तमान समय में स्टेट की बात कर लें तो आपके 28 हैं, तो यहाँ तो टोटल 28 राज्यपाल हो जाएंगे। तो उनको शपथ इस 25 में से कौन दिलाएगा? तो आपको मैंने पहले ही बताया था कि जो हमारे हाई कोर्ट होते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर स्टेट में हो, लेकिन कुछ ऐसे स्टेट होते हैं जैसे दो तीन के अधीन बना दिए जाते हैं, ठीक है। जैसे कहीं के अधीनस्थ हो जाते हैं, दो तीन लोग जो है पार्टिसिपेशन में होते हैं, तो वहीं के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वहाँ के राज्यपाल को जो है शपथ दिलाएंगे, ठीक है। आगे देखेंगे, हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। हिंदी हमारी राजभाषा है, तो इसे स्वीकृति कब मिली थी? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में जो है हिंदी को भारत की जो है राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया था। और 14 सितंबर को ही हिंदी दिवस भी मनाया जाता है। दिवस की सीरीज भी मैंने दी थी, पढ़ लीजिएगा, पेपर में पूछा जाता है। आगे देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 को जो है 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यकारी भाषा क्या है? मतलब आपकी जो यूएनओ है उसकी जो है कार्यकारी भाषा क्या? अंग्रेजी एवं फ्रेंच। नेक्स्ट देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र दिवस मनता है, कब मनाया जाता है? तो जब इसकी स्थापना हुई, कब हुई थी? 24 अक्टूबर को, तो उसी दिन मनाया जाएगा। नेक्स्ट है, यूएनओ सुरक्षा परिषद में अस्थायी और स्थायी सदस्यों की संख्या बतानी है। देखिए जो यूएनओ है उसमें दो तरीके के सदस्य होते हैं, स्थायी और अस्थायी। तो जो स्थायी सदस्य हैं वो होते हैं 5 और अस्थायी कितने होते हैं? 10। तो ऐसा मानेंगे जो परमानेंट रहते हैं स्थायी रूप से वो 5 होते हैं, कम लोग होते हैं, और स्थायी टेम्प्रोरी बेसिस पे 10 लोग रहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र का वह अंग जो विश्व शांति के लिए उत्तरदायी है, तो कौन है वो? सुरक्षा परिषद है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो विजय लक्ष्मी पंडित। विजय लक्ष्मी पंडित का नाम किससे जुड़ा हुआ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ से। क्यों? क्योंकि ये वहाँ की पहली महिला जो है अध्यक्ष बनी थी। नेक्स्ट देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के 5 जो स्थायी सदस्य हैं वो कौन-कौन है, मतलब कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं? तो चीन, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस और अमेरिका। मैंने अभी इसके ऊपर वाली लाइन में बताया था आपको कि जो संयुक्त राष्ट्र है उसके 5 स्थायी और जो है 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। तो जो 10 अस्थायी सदस्य होते हैं वो दो-दो वर्षों के लिए बनते हैं। यहाँ पर आप ये भी बात जान लीजिए, हर 2 वर्ष बाद वो चेंज हो जाते हैं, ठीक है। और अस्थायी सदस्य चुने चुने जाते हैं, फिर वो चेंज होते हैं, फिर उनको बनाया जाता है। तो स्थायी सदस्यों की संग में क्या भारत है या शामिल है या नहीं? तो नहीं, वो शामिल नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो न्यूयॉर्क में है, जो है मेनहट्टन द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान न्यायिक अंग कौन सा है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। नेक्स्ट देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो उनका नाम था त्रिग्वेली, जो कि नॉर्वे के थे। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस मतलब थ्री अप्रैल नाइनटीन फोर्टी सिक्स को जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना हुई थी, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का? तो हेग नीदरलैंड में है। नेक्स्ट देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो नौ वर्ष का होता है। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष का नाम क्या था? तो अनंत शयनम आयंगर, ठीक है, अनंत शयनम आयंगर जो है कौन थे? तो लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान की आठवीं अनुसूची में जो है बोडो, मैथिली, डोगरी और संथाली भाषा को जोड़ा गया था। तो किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो बानवेवां मतलब नाइन्टी टूवां संविधान संशोधन हुआ था। कब हुआ था? 2003 में। इसके द्वारा जो है इसको भी आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। टोटल कुल कितनी भाषाएं हैं? तो 22 भाषाएं हैं अभी वर्तमान में, ठीक है, मूल रूप में नहीं थी, बाद में इनको जो जोड़ा गया है ये प्रश्न बने जाते बनते हैं, इसको याद रखेंगे कि पूछा जाएगा कि किस संविधान संशोधन के तहत आठवीं अनुसूची में बोडो या सिर्फ दे देगा मैथिली या डोगरी संथाली, कोई एक नाम दे के या चारों का नाम दे के पूछ लेगा कि बोडो, मैथिली, डोगरी, संथाली भाषा कब जोड़ी गई थी। तो 2003 में नाइन्टी टूवां संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत। नेक्स्ट है, उद्देश्य प्रस्ताव की स्वीकृति की गई थी, कब की गई थी? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट है, पोटा लागू किया गया था, कब लागू किया गया था? पोटा का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो देख लेंगे कि प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑर्डिनेंस, ठीक है, 24 अक्टूबर 2001 को लागू हुआ था। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ में मानवाधिकार प्रस्ताव पास हुआ था, कब हुआ था? 1948 में, 1948 में। भारत की आकस्मिक निधि का गठन कब हुआ था? तो 1950 में हुआ था। राज्य स्तर पर कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो विधानसभा अध्यक्ष करेगा। और अगर केंद्र स्तर पे बात करें कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन निर्णय करता है या कहाँ पेश होता है सबसे पहले, तो लोकसभा में। मैंने शुरू में ही बताया, जैसा कि आपका लोकसभा केंद्र के लिए है, राज्यसभा में बात करेंगे, सॉरी अगर हम राज्य स्तर पे बात करेंगे तो विधानसभा आती है। जो काम राज्यसभा का होता है केंद्र के स्तर पर, राज्य के स्तर पर क्या हो जाता है आपका जो है विधान परिषद हो जाता है, ठीक है, वही चीज़ें हैं। आगे देखेंगे, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो दस होती है।
राष्ट्रध्वज को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया। कब अपनाया गया था राष्ट्रध्वज को? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को जो तिरंगा है उसे अपनाया गया था। पहला लोकायुक्त नियुक्त हुए थे, कहाँ के थे वो? राजस्थान में। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन के सदस्य थे sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और A B Alexander. Most important question है। यहाँ से प्रश्न बनता है कि जो कैबिनेट मिशन आया था भारत, तो उसके तीन सदस्य थे, उनका नाम बताइए। तो याद रखेंगे सर, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स और लॉर्ड पैथिक लॉरेंस और तीसरे व्यक्ति थे ए बी अलेक्जेंडर। इन तीनों में से एक का नया नाम हटा के पूछा जाता है, निम्नलिखित में से कौन है जो कि कैबिनेट मिशन में शामिल थे, याद रखेंगे सदस्य के रूप में। भारत में जो प्रेस परिषद था उसका गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे, उच्चतम तथा उच्च न्यायालय द्वारा जारी किया जाने वाला रिट। मैंने अनुच्छेद बत्तीस पढ़िएगा, अनुच्छेद बत्तीस के बारे में बताया था, तब मैंने बताया था कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों जो है पांच प्रकार की रीटें जारी कर सकता है। वो पांच प्रकार की रिट कौन कौन सी यहाँ लिखा है। पहला देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रे, उत्प्रेषण और पांचवा जो है अधिकार परीक्षा। ये पांच प्रकार की रीट होती है। ये उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट दोनों जारी कर सकते हैं। लेकिन अगर इस मामले में हमेशा आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट का है सुपर है, सबसे ज़्यादा पावर उसी के पास है, लेकिन जो है कुछ हद तक अगर रीट की बात करें तो उच्चतम न्यायालय को इसमें जो है ज़्यादा जो है अधिकार प्राप्त है। अब इसके बारे में अगर आप डिटेल पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट देखेंगे, राज्यों के राज्यपाल अपने कार्य के लिए उत्तरदायी होते हैं। किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? तो राष्ट्रपति के प्रति। एकमात्र संघ राज्य क्षेत्र जिन जिसका नाम जो है अपने उच्च न्यायालय पर है तो वो है दिल्ली। नेक्स्ट है, भारत शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को अपनाया था। कब? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, 1957 को जो है भारत में शक संवत, अभी जो हमारा कैलेंडर है पंचांग किस पर आधारित है? तो शक संवत पर। ये सब चीज़ें मैंने पहले भी आपको बताई हैं। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम तथा अंतिम महीना कौन सा होता है? जिसको आप हिंदी महीना कहते हैं। आप जो हिंदी में जनवरी फरवरी बताते हैं वो हिंदी नहीं है, वो इंग्लिश में आप उसको कहते हैं, लेकिन हिंदी महीना कौन है? तो ये शुरुआत चैत से होती है और लास्ट क्या होती है? फाल्गुन, जो अभी आपकी होली बीती है। और ये जो न्यू ईयर आपका मनता है, यही नवरात्रि, ये जब चलता है तभी होता है। आगे देखेंगे, मंडल आयोग का संबंध था किससे? मंडल आयोग का संबंध था तो पिछड़ी जातियों से। नेक्स्ट है, भारत का सॉलिसिटर जनरल होता है, कानूनी सलाहकार। भारत का एक कानूनी सलाहकार है, वो कौन होता है? तो सॉलिसिटर जनरल होता है। नेक्स्ट है, भारत के संविधान को तैयार करने के लिए गठित समितियों की कुल संख्या कितनी थी? तो तेरह थी। नेक्स्ट है, प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो, तो जब प्रारूप समिति बनी थी उसमें सदस्यों की संख्या सेवन थी। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रगान जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में स्वीकृत किया गया था। कब स्वीकृत मिला था? तो 22 जनवरी 1950 को। हमारा जो राष्ट्रीय गान है जनगण मन, भारत का जो राष्ट्रगान है, उसे कब स्वीकृत मिली थी? 22 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट देखेंगे, सॉरी 24 जनवरी 1950, मिस्टेक है, 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट देखेंगे, पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के अंग थे, कब तक थे? तो 13 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक थे। आपको पता है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है और 15 अगस्त को भारत में, मतलब हमारे यहाँ मनाया जाता है। आगे देखेंगे, और यहाँ पर यहाँ पर ये क्यों लिखा है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश, जो बांग्लादेश वाला पोर्शन है वो भी पहले पाकिस्तान का ही भाग था। जब आप पूरा इंडियन मैप पढ़ेंगे तब फिर, लेकिन बाद में ये मतलब कहा गया कि कौन लोग यहाँ पर रहना चाहते हैं, तो जो लोग यहाँ पे शामिल हो गए थे पाकिस्तान में तो वो चले ही गए। बहुत सारे हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं जो कि वहाँ रहते हैं बांग्लादेश में, और वो उस समय पूरा पाकिस्तान में दोनों को था, अलग-अलग बांट दिया गया। तो इसीलिए पूछा गया है कि कब तक वो भारत के अंग थे। तो बांग्लादेश तो आपका जो है अभी भी है, लेकिन लेकिन जो है पाकिस्तान का याद रखेंगे कि 14 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। ये आपके पेपर में पूछेगा नहीं, लेकिन जानते रहिए। नेक्स्ट है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका क्या तात्पर्य है? धर्मनिरपेक्ष का कुल मिला के मतलब पूछा गया है कि जैसे कहते हैं ना भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका मतलब है कि सभी धर्मों का महत्व स्वीकार किया जाता है भारत में। नेक्स्ट है, गणतंत्र का अर्थ बताएं। तो गणतंत्र का अर्थ क्या होता है? राज्य जहाँ पर अध्यक्ष वंशानुगत ना हो। यहाँ पर हम हमारे भारत में जो है गणतंत्र है, तो आप देखते हैं कि यहाँ पर जो है राज्य का या जहाँ पर अध्यक्ष वंशानुगत नहीं होते हैं, यहाँ पर आप देखते हैं प्रधानमंत्री हो गए, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति सब चुने जाते हैं। ऐसा नहीं है कि वंशानुगत है, मतलब वंशानुगत का मतलब समझ रहे होंगे कि एक ही फैमिली के लोग हैं कि वो आ रहे हैं, फिर उसके बाद फिक्स है कि उन्हीं को आना है, उनके नेक्स्ट जो है वंश आएगा उनको, ऐसा नहीं है। नेक्स्ट है, बिहार राष्ट्र भाषा परिषद, बिहार राष्ट्रभाषा परिषद पटना का गठन कब हुआ था? तो 1950 में हुआ था। अनुच्छेद 14 में कानून की समानता का अधिकार लिया गया है, कहाँ से लिया गया है? तो ब्रिटेन से। हमारे भारतीय संविधान में बहुत सारी चीज़ें 1935 के अधिनियम से ली गई हैं, लेकिन और सारी चीज़ें किसी न किसी देश के संविधान से ली गई हैं। इसके लिए भी मैंने पहले से एक लिस्ट दी थी, उसको पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वहीं से ये प्रश्न है, पढ़े होंगे तो याद होगा कि अनुच्छेद 14 जो है किससे संबंधित है, तो समानता के अधिकार से, ठीक है। और ये लिया कहाँ से गया, तो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्र का नीति निदेशक तत्व जिसको डीपीएसपी कहते हैं, तो राष्ट्र का नीति निर्देशक तत्व तो ऐसा चेक है जिसे सुविधापूर्वक भुनाया जा सकता है। को किसने कहा था? मतलब ये जो सेंटेंस आपने अभी पढ़ा कि राष्ट्र का नीति निर्देशक तत्व ऐसा चेक है जिसे सुविधापूर्वक भुनाया जा सकता है, इसको कहा था के टी शाह ने। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं, डीपीएसपी होता है, इसको राष्ट्र यानी राज्यों को अधिकार है कि वो जो भी नियम कानून है, जो भी नियम है, जो भी उसके लिए बनाए गए हैं संविधान में, राज्य सरकारें ज़रूरत पड़ने पे समय समय पर उसको जो है लागू कर सकती हैं। पर वो लागू करेंगी या नहीं, ये अधिकार सिर्फ राज्यों को ही होगा, राष्ट्र को ही होगा, उसके लिए न्यायालय में नहीं जाया जा सकता है। आगे देखेंगे, समान नागरिक संहिता, इसी के लिए बा, बात हो रही है कि हर जगह लागू हो जाए समान नागरिक संहिता, कॉमन सिविल कोड। तो एकमात्र राज्य जहाँ पर लागू है तो वो है गोवा। नेक्स्ट देखेंगे, नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चौवालीस में है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा हेतु जारी किया गया जो समादेश है उसे क्या कहेंगे? तो परमादेश। अभी आपने ऊपर पढ़ा था पांच प्रकार की रिटें, उसी में था ये परमादेश। तो पूछा जा रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट है, जो नागरिक हैं भारत के, उस उनके मौलिक अधिकारों का अगर हनन होता है या उनके मौलिक अधिकारों की जो रक्षा होती करने के लिए कौन सा आदेश देता है या समादेश दे सकता है, तो वो है परमादेश। नेक्स्ट है, बंदी को 24 घंटे के अंदर सशरीर न्यायालय के सामने पेश करना समादेश कहलाता है। तो इसे क्या कहेंगे? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय राज्य की पहली महिला जो है मुख्यमंत्री कौन बनी थी? वो थी सुचेता कृपलानी, जो कि उत्तर प्रदेश की थी। तो चूंकि आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम देंगे तो इम्पोर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, पूछ लिया जा सकता है ये कि उत्तर प्रदेश की पहली जो है महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो सुचेता कृपलानी थी। और ये भारत की भी पहली थी जो किसी राज्य में पहली महिला बनी थी मुख्यमंत्री, सुचेता कृपलानी। और भारतीय राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो श्रीमती सरोजनी नायडू, और ये भी उत्तर प्रदेश की। तो, तो उत्तर प्रदेश के लिए बहुत ही अच्छी बात है कि दोनों महिलाएं जो कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल बनी, वो पहली बार भारत के किसी भारतीय राज्य की बनी है और आपके उत्तर प्रदेश में है। तो उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्ज़ाम देते हैं तो ये मैटर जो दोनों आपने फैक्ट पढ़े इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। राज्य के राज्यपाल की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितनी होती? तो कोई निश्चित नहीं होता। गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश मंजूर किया जाता है विधानमंडल द्वारा। विधानमंडल में कौन-कौन आएंगे? तो विधान परिषद और जो है आपके विधानसभा आती है।
उच्चतम न्यायालय अपने दिए हुए फैसले पर पुनर्विचार कर सकता है, ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? अनुच्छेद एक सौ सैंतीस। एक सौ सैंतीस किससे संबंधित है? तो उच्चतम न्यायालय के जो है पुनर्विचार से संबंधित है, ऐसे याद रखेंगे। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसे है? तो संसद को है। नेक्स्ट है, भारत सरकार के व्यय को नियंत्रित करने की शक्ति किसके पास है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को दी गई है। नेक्स्ट है, राज्य सरकार धन विधेयक को रोक सकती है, कितने दिनों तक रोक सकती है? तो चौदह दिनों तक। नेक्स्ट है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम अभिनेत्री कौन थी? तो नरगिस दत्त थी। ये सिर्फ नामित थी, ऐसा नहीं है कि पूछा गया है कि राज्यसभा की पहली जो है अभिनेत्री कौन थी जो कि बनी थी मेंबर, तो बनी नहीं थी, लेकिन जो है नामित की गई थी सबसे पहले, बनी थी तो बाद में, लेकिन नामित कौन कब की गई, कौन की गई थी? तो नरगिस दत्त। नेक्स्ट देखेंगे, संविधान के अनुच्छेद पचासी एटी फाइव के अनुसार संसद के दो सत्रों के बीच अंतराल होता है, छः माह का अंतराल होता है। किसी भी विधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार राष्ट्रपति को है, तो किस अनुच्छेद के तहत है? एक सौ तिरालीस, वन फोर्टी थ्री। देखिए कोई भी जैसे मान लीजिए कोई भी मामला है तो अगर राष्ट्रपति चाहें तो सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं या अन्य न्यायाधीश, तो उनसे ये परामर्श मांग सकते हैं। लेकिन जो है अगर मान लीजिए परामर्श मिलता है न्यायाधीश की तरफ से, तो राष्ट्रपति इसके लिए बाध्य नहीं है कि उनकी बात वो मानेंगे ही, ठीक, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है, संविधान के प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना को परिभाषित किया था किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता थी। नेक्स्ट है, मणिपुर और मेघालय उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था? तो मणिपुर मेघालय दोनों की जो स्थापना हुई थी 25 मार्च 2013 में हुई थी। त्रिपुरा उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो 26 मार्च 2013 में। तो एक के बाद एक है, याद रखेंगे, इस ईयर दोनों का सेम है। मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा ये सभी हमारे सेवन सिस्टर पूर्वोत्तर राज्य हैं, तो ऐसे याद रख लेंगे कि 2013 में हुआ था, 25 मार्च को मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा का 26 मार्च को हुआ था। अगला देखेंगे, भारत का राष्ट्रगान जनगण मन को सर्वप्रथम गाया गया था, तो कहाँ गाया गया था? तो कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? वंदे मातरम है। तो उसको सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो इसको जो है 1896 ईस्वी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। नेक्स्ट है, वंदे मातरम के रचयिता वंदे मातरम के जो रचयिता है कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। जनगण मन के रचयिता रविन्द्रनाथ टैगोर। भारत का जो राष्ट्रीय फूल है कमल है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो बरगद है। नेक्स्ट है, वित्तीय आपात प्रथम बार प्रवर्तन में रह आ, कितने समय तक रहता है? तो छः माह तक रहता है। क्या भारत में वित्तीय आपात कभी मतलब लगाया गया है? अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो कभी नहीं हुआ है ऐसा। नेक्स्ट, और भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपात घोषित किया गया था कब? 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। नेक्स्ट है, राज्य विधान परिषद में सदस्यों की संख्या होती है कम तो अधिकतम जो है विधानसभा के सदस्यों की एक तिहाई या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो चालीस होनी चाहिए। नेक्स्ट है, विधान परिषद तथा विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद, परिषद से समझ जाइएगा कि ये राज्यसभा की तरह काम करेगा तो छः वर्षों का हो जाएगा, और विधानसभा के सदस्यों का पाँच वर्ष, क्योंकि विधानसभा भंग हो सकती है और इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। ठीक है, और विधान परिषद अस्थायी है, सॉरी ये स्थायी है और इसे भंग किया नहीं जा सकता। नेक्स्ट है, नागालैंड राज्य जो है कब बना था? तो ये तेरहवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उसके अंतर्गत जो है नागालैंड राज्य बना था। तो आज की सीरीज में जितने भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं सभी इंपॉर्टेंट है, रिवीजन करते रहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करना। जो पढ़े हैं वो याद रहे तो बेहतर है। नेक्स्ट वीडियो में हम नई सीरीज़ के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।